लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच डील फाइनल हो गई है। शनिवार को दिल्ली में दोनों दलों ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर seat sharing के बारे में जानकारी दी है। आपकी ओर से आतिशी, संदीप पाठक और सौरभ भारद्वाज, वहीं कांग्रेस की ओर से मुकुल वासनिक, दीपक बावरिया और अरविंदर सिंह लवली प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए हैं। दिल्ली समेत पाँच राज्यों में आप कांग्रेस का गठबंधन मुकुल वासनिक ने बताया। वहीं आप और कांग्रेस गुजरात, दिल्ली, हरियाणा, गोवा, चंडीगढ़ में गठबंधन में चुनाव लड़ेंगी। दिल्ली में आम आदमी पार्टी चार सीटों पर चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस के खाते में चांदनी चौक समेत तीन सीटें गई है। वहीं चंडीगढ़ लोकसभा सीट और गोवा की दोनों सीटों पर कांग्रेस प्रत्याशी उतरेगी। और हरियाणा में नौ सीटों पर कांग्रेस और एक सीट पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी। वहीं गुजरात में आम आदमी पार्टी दो सीटों और कांग्रेस 24 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बता दें कि गुजरात में लोकसभा की 26, हरियाणा में 10, दिल्ली में 7, गोवा में 2 और चंडीगढ़ में एक सीटें हैं। आम आदमी पार्टी दिल्ली में नई दिल्ली, वेस्ट दिल्ली, साउथ दिल्ली और ईस्ट दिल्ली लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। वहीं Congress north east, north west और चांदनी चौक सीटों पर चुनाव लड़ेगी। गुजरात में आम आदमी पार्टी भरूच और भावनगर लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। वहीं हरियाणा में कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट पर अपना प्रत्याशी उतारेगी। दोनों दलों ने पंजाब को लेकर कोई जानकारी नहीं दी है, जिसके बाद स्पष्ट हो गया है कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने इस सीमावर्ती राज्य में एकला चलो रे की रणनीति अपनाने का फैसला लिया है।
पार्टी और congress party का सीटों को लेकर समझौता हुआ। दिल्ली लोकसभा में सात सीटें हैं, आम आदमी पार्टी चार पे लड़ेगी। वो चार सीटें नई दिल्ली, वेस्ट दिल्ली, साउथ दिल्ली और ईस्ट दिल्ली। congress पार्टी तीन सीटों पर दिल्ली में चुनाव लड़ेगी, चांदनी चौक, नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट। गुजरात में 26 लोकसभा सीटें हैं, 24 पर कांग्रेस लड़ेगी, दो सीटों पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी रहेंगे। भरूच लोकसभा और भावनगर लोकसभा की ये सीटें होगी। हरियाणा में 10 लोकसभा सीटों में से 9 सीटों पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लड़ेगी और एक सीट जो कुरुक्षेत्र की है वहाँ पर आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी लड़ेंगे।
चंडीगढ़ को लेकर लंबी चर्चा हुई, लेकिन आखिरी में ये तय किया गया कि चंडीगढ़ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रत्याशी चुनाव लड़ेंगे। गोवा में भी, खास करके दक्षिण गोवा में विस्तार से चर्चा हुई, लेकिन फिर ये तय किया गया कि गोवा की दोनों की दोनों सीटें ये भारतीय राष्ट्रीय congress पार्टी लड़ेंगी। तो संक्षेप में ये सीटों को लेकर ये जानकारी आपके समक्ष रखनी थी।